दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। देखिए, सरकार भी मजबूत हो गई। लोकसभा अध्यक्ष पे जो रोड़े दिख रहे थे वो सब दूर हो गए और लोकसभा अध्यक्ष भी 26-27 तक बन जाएगा। जदयू के वरिष्ठ लीडर, अधिकृत लीडर केसी त्यागी जी ने खुद अपने एक बयान में कहा है, वो भी जब उनसे पूछा गया था क्या जदयू या TDP अपना अध्यक्ष के लिए प्रेस करेंगे या दबाव बनाएंगे, उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं, जो अध्यक्ष है वो भाजपा अपना अध्यक्ष बनाएगी, भाजपा अपने किसी भी उसको बनाएगा, जदयू और TDP अपना समर्थन देगी, ये निर्णय भाजपा करेगी, भाजपा का नेता ही लोकसभा अध्यक्ष हो। जो आशंकाएं थी, जो आशंकाएं थी और जो इंडी गठबंधन ने सोचा था, वो सारे उनके किले ध्वस्त हो गए। सारे किले ताश के पत्तों पे बने हुए महल के तरीके ढह गए। अब देखिए, केसी त्यागी ने कह दिया, मतलब बहुत बड़ा बयान। केसी त्यागी सबसे अधिकृत लीडरों में है। याद रखिए, जदयू का कोई भी बयानात या जारी होता है तो वो जो है मुसलसल तौर पर हमेशा केसी त्यागी जी ही करते हैं। नीतीश कुमार जी बयान जारी नहीं करते। लल्लन सिंह हमेशा अधिकृत बयान, सॉलिड बयान केसी त्यागी जी। केसी त्यागी ने तब कहा था जब उनसे पूछा गया था क्या TDP या वो सबसे मिलके बोले नहीं, भाजपा अपने पार्टी से किसी भी सांसद को बनाएगी, हम लोगों का काम है उनको समर्थन देना, जो भी भाजपा तय करेगी। स्पष्ट रूप से ये कह दिया है केसी त्यागी जी ने। इसके पहले आपको बता दें, लोकसभा अध्यक्ष जो थे वो ओम बिरला जी थे। ओम बिरला जी जो राजस्थान से जीते थे। आपको बता दें केसी त्यागी जी, और देखिए पीछे ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी की फोटो है, लोहियावादी हैं केसी त्यागी जी। और केसी त्यागी जी का शुरू से मोदी के जी के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर रहा। नीतीश कुमार का भी हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर रहा। नीतीश कुमार की ज़िंदगी के 80 परसेंटेज, पचासी परसेंटेज ज़िंदगी उनकी स्टूडेंट लाइफ से लेके अभी तक भाजपा वालों के साथ ही या उन्हीं के ग्रुप के साथ ही रही। स्टूडेंट लाइफ से अभी तक जितने बार भी वो चीफ मिनिस्टर बने, वो भाजपा के उससे ही चीफ मिनिस्टर बने। अल्पमत में हो या बहुमत में, सबसे पहले भाजपा के अटल बिहारी वाजपेयी लाए थे। बाद में इनको प्रोजेक्ट जो किया वो आडवाणी जी ने किया, आडवाणी जी के बाद मोदी जी।
आज की डेट में ये लोग एक ही सिक्के के पहलू हैं। जनता दल यूनाइटेड के नेता केसी त्यागी ने यह भी कहा कि उनकी पार्टी और तेलुगु देशम पार्टी व अन्य सभी पार्टियां भाजपा के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का हिस्सा हैं और वे लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए भाजपा द्वारा नामित, स्पष्ट कहा, भाजपा द्वारा नामित उम्मीदवार का समर्थन करेंगे। स्पष्ट रूप से उनका बयान है कि भाजपा जिसको डिसाइड करेगी उसका हम लोग समर्थन करेंगे। JDU, जनता दल यूनाइटेड और TDP, तेलुगु देशम और अन्य पार्टियां एनडीए में मजबूती से शामिल हैं। हम भाजपा द्वारा अध्यक्ष पद के लिए नामित व्यक्ति का ही समर्थन करेंगे। ये बात उन्होंने चार पांच बार रिपीट कर दी, क्लियर कर दिया एक ही बात को पांच बार कि हम भाजपा के द्वारा नामित उसको समर्थन करेंगे, हम उसके हिस्सा हैं, राजग के हमेशा रहेंगे। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, वो बाकायदे बहुमत पा चुके हैं, बहुमत से ज़्यादा पहुंच चुके हैं। इस समय लगभग उनके समर्थक जो हैं उनकी पार्टी के लोकसभा में लगभग दो सौ सत्तानवे तीन सौ के पास उनके सभी सदस्य पहुंच गए। आपको ये भी बता दें कि बीआरएस के चार सांसद भी, पांच सांसद भी सपोर्ट करेंगे, वह वहाँ के वाईएसआरसीपी के भी सांसद करेंगे। इसके अलावा पांच निर्दलीय भी समर्थन दे चुके हैं। दूसरी आपको बता दें कि लोकसभा में देखिए खड़गे जी का और ये पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में इस बार क्या पोजीशन होगी हम आपको क्लियर कर दें कि संसद में उन्होंने ये भी क्लियर कर दिया कि सकारात्मक चर्चा होगी, केसी त्यागी जी ने स्पष्ट कर दिया। और यही बात तेलुगु देशम पार्टी के प्रवक्ता ने कह दिया कि सकारात्मक चर्चा होगी, कोई डिस्प्यूट हमारे यहाँ अध्यक्ष पद में नहीं है, ये भाजपा ही डिसाइड करेगी। 24 जून को पहला सत्र यहाँ शुरू होगा लोकसभा का, 24 जून को पहला सत्र शुरू होगा लोकसभा को। 27 जून को राज्यसभा का सत्र शुरू होगा, 27 जून को, इसी 27 जून को, इसी महीने पे। विपक्ष के उपाध्यक्ष पद की संभावना है। मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि विपक्ष का उपाध्यक्ष अभी तक दो दस वर्षों में नहीं रहा और विपक्ष का कोई, चूंकि विपक्ष इतना मजबूत ही नहीं था, इस बार संभव है कि विपक्ष का नेता चुना जाए, संभव है वो भी। तो तीसरा ये है कि 27 जून को राज्यसभा के बाद में संसदीय, इसके पहले आपको बतला दें जो लोकसभा अध्यक्ष रहे हैं उसमें ओम बिरला जी रहे हैं, तमाम लोग हैं, बलराम जाखड़ जी रहे हैं, बाल Yogi जी रहे हैं और तमाम वरिष्ठ लोग रहे हैं, सुमित्रा महाजन नहीं है, नजमा हेपतुल्ला रहे हैं।
आपको ये भी क्लियर कर दें, 27 जून को संयुक्त, 27 जून को लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन होगा, जिसको राष्ट्रपति मुर्मू जी संबोधित करेंगे 27 जून को। उस 27 जून को जब वो संबोधित करेंगी तो उस पर आपको बतला रहे हैं कि संबोधन के बाद में, उनके अभिभाषण के बाद में प्रधानमंत्री अपने मंत्रियों का परिचय कराते हैं। उसके बाद अपने मंत्रियों का परिचय कराएंगे। 18वीं लोकसभा 24 जून को से शुरू होगी और 3 जुलाई तक शपथ ग्रहण समारोह, सांसदों का, अध्यक्ष का चुनाव, राष्ट्रपति का अभिभाषण और उस पर चर्चा। उस चर्चा के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, स्पष्ट रूप से तमाम दलों, दलों ने कह दिया कि सकारात्मक चर्चा होगी। इसके अलावा आपको बता दें, इंडी गठबंधन के तमाम दल जो उस समय नहीं आएंगे मतदान के वक्त, अगर विश्वास प्रस्ताव की बात होती नहीं आएंगे, उन्होंने स्पष्ट कह दिया कि नई संसद बनी है, हम सकारात्मक चर्चा चाहेंगे, किसी तरह का डिस्प्यूट नहीं चाहेंगे। ये इंडी गठबंधन के तमाम उनका है। और Congress में भी आम सांसदों की राय है कि स्टार्टिंग से ही गलत बदजुबानी नहीं करनी है। ये Congress के नेताओं का आपस में इस तरह का, उनका आपस में इस तरह की सहमत है। दूसरी बता रहे हैं कि मोदी जी परिचय कराने के बाद 10 साल बाद प्रतिपक्ष नेता शायद संभव या विपक्ष का नेता, इसकी संभावनाएं व्यक्त की जा रही, वो भी वो भाजपा इनको देगी। तब लोकसभा अध्यक्ष निश्चित तौर पर भाजपा का होगा, इसमें कोई वो नहीं। प्रोटेम स्पीकर आकर के मतदान, उनका मतदान कराएगा, एक गुप्त मतपत्र के माध्यम से वोटिंग होगी। दूसरी आपको बता दें, संयुक्त जो इनकी बैठक होगी उसको राष्ट्रपति संबोधित करेंगे, तो जो स्थितियां हैं उसमें कतई भी किसी तरह का कोई डिस्प्यूट की संभावनाएं नहीं है। अब खड़गे जी का जो प्लान था वो पूर्णतः फेल हो गया। देखिए कितना बड़ा रहा, खड़गे जी ने कोशिश की, इसके बाद बैठक नहीं की, ममता ने अलग की, केजरीवाल जी जेल से सोच रहे थे हम बन जाएं, खड़गे जी भी एक बार प्रधानमंत्री बनना चाह रहे थे, परंतु इनका भी आप समझ लीजिए बैठक ही नहीं हो पाई, लोग तय नहीं पाए। अब प्रधानमंत्री भी हो गए हैं, लोकसभा अध्यक्ष भी भाजपा का हो गया है, उड़ीसा में सरकार गठित हो गई सब जगह। और आपको बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी को मिलोनी जी ने बुलाया, कौन? इटली की राष्ट्राध्यक्ष। आज Congress में इस बात का गम कि हमारा प्रधानमंत्री नहीं बना, लोकसभा में मिला, और इटली की राष्ट्राध्यक्ष यहाँ के प्रधानमंत्री से कर रही, बुला नहीं, सम्मान कर रही। तो लोगों के ये बात भी Congress के वरिष्ठ कुछ नेताओं को अच्छा नहीं लग रहा कि वहाँ के राष्ट्राध्यक्ष उनका सम्मान कर रही हैं। आप समझ ही रहे होंगे किस लीडर को, इंडी गठबंधन को इस समय कितना बुरा लग रहा होगा मिलोनी जब सम्मान कर रहे हैं। हम उनका नाम नहीं लेना चाहते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हमारे यहाँ चैनल ने दिया था, जब लोकसभा के परिणाम आ रहे थे सबसे पहले इनका नाम दिया था कि लोकसभा के अध्यक्ष ये होंगी और इन्हीं की संभावनाएं सबसे ज़्यादा हो रही हैं। दग्गुबाती पुरंदेश्वरी, ये एन टी रामा राव जी की बेटी हैं। एन टी रामा राव जी का अस्क है इनके इसमें, देखिए चेहरे में सब लोग इनको एन टी रामा राव, इनको आपको बता रहे हैं तमिलनाडु में कहा जाता है आंध्रा की जयललिता, दग्गुबाती जी को आंध्रा की जयललिता। इनको साउथ में ये भी कहा जाता है कि भाजपा का सूर्य, ये इनको बोला जाता है। और इनका इतना सम्मान साउथ में है, इनकी वजह से आपको बता रहे वाई एस आर पी को पूरा पूरा समर्थन देना होगा। और तमिलनाडु में द्रमुक के कई नेता ये कह रहे हैं कि अगर वो अध्यक्ष पद में होती हैं तो द्रमुक के कई लीडर इंडी गठबंधन में साउथ के वोट नहीं करेंगे इंडी गठबंधन के फेवर। ये भी बात आप नोट कर लिए। दूसरी बात क्या है कि हकीकत है कि लोकसभा में जब जब महिला अध्यक्ष नहीं है, अंदर मारपीट या झगड़ा नहीं हुआ। ओम बिरला जी के उसमें नहीं हुआ, खैर वो तो एक जेंट्स थे, मगर आपको बता रहे जब नजमा हेपतुल्ला रही हैं तो नजमा हेपतुल्ला के उसमें कोई भी झगड़ा नहीं हुआ। और जब सुमित्रा महाजन नहीं है, इनके लिए कहा जाता है ये इन सब में एक और अलग आई हैं। ये एक वजह है कि इनके लोकसभा अध्यक्ष बनने की संभावना बहुत अधिक है कि इनके समय दूसरी आपको बताना है, इनको दो विभाग में मंत्री रही हैं। आपको बताना है केंद्र की जो मंत्री रही हैं तो आपको हम क्लियर कर दें, इन्होंने वाणिज्य और उद्योग विभाग में बहुत यादगार काम किए हैं, जो जिसकी कर वजह से विदेशों में चर्चा रही। दूसरी ये 2009 में मानव संसाधन विकास में भी रही हैं, बहुत उसमें कार्य किए हैं। इसके अलावा तीन बार भाजपा से सांसद रही हैं, तीन बार भाजपा से सांसद रही हैं। इसके पहले चार बार रही हैं, तेलंगाना में रही, आंध्रा में रही। और आपको बता रहे हैं सबसे बड़ी बात, अभी समझौता नहीं हो रहा था, भाजपा के और तेलुगु देशम के जनसेना के तीनों लोगों के नेता हट गए थे। आपको लाया गया पुरंदेश्वरी जी को, दग्गुबाती पुरंदेश्वरी जी को पंद्रह मिनट में इन्होंने समझौता कहा था, इसीलिए इनको कहा जाता है शीरे शहर, मतलब आ, साउथ की का शहद इन्हें कहा जाता। इन्होंने जो मिठास गोली पार्टू आज जो इनको बचाने में सबसे बड़ा योगदान रहा है नायडू को, तो इनको संभावना ये है कि भाजपा से यही प्रदेश अध्यक्ष जो तीन बार से भाजपा से जीती, इसके पहले और दलों से, यही शायद लोकसभा अध्यक्ष होंगे। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।